आर्थी भारत देवल ख़गों और कुछ नहीं नमस्कार मैं गुवांचरी आर्थी भारत में आपका स्वावब करती हूँ तो चले चलते हैं आज की किसी मुख्य कबर की ओड़ छप्रा नगर संत सुखदेव क्लब छप्राद्वारा आयजित संत सुखदेव फुटबॉल प्रतियोगिता में सौमार को फाइनल मकाबला खेला गया जिसमें सीनियर जूनियर दोनों वर्गों की टीमों ने शांदार खेल का प्रदेशन किया जुनियर फुटबॉल पुति वगिता में टाउन फुटबॉल कलब छप्रा बनाम संत सुखदेव फुटबॉल कलब छप्रा के बीच रौमान चक मकाबला खेला गया जिसमें टाउन कलब छपरा की टीम को टाई ब्रिकर में पांच चार से जीत हासिल हुई तो सीनियर मुकाबले में मढ़ूरा फुटबॉल कलब की टीम ने संत सुकदेव फुटबॉल कलब को दो एक से हराया पूरे मैच के दोरान खिलाडी जहां गोल के लिए जद्दो जहेद करते दिखे दर्शक भी उनका होसला बढ़ाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी मैच उद्घाटन सारण जिला जद्यू के सदस्य सहाईजन समीती के अध्यक्ष सत्य प्रकाश यादव संत सुकदेव इंटरनेशनल स्कूल के निदेशक सहकारय वक्रम सचीव मुनना सर अन्यगर्मानी व्यक्तियों ने खिलाडियों से परिच्छे पराप्त करके किया प्रतियों गिता में विजई टीम को सारण जिला पुले सदिक्षक संतोष कुमार दौरा समारित किया गया उन्होंने उपस्तित यूगों को खेल प्रतियों गिता आउ में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेने की बात कहीं उन्होंने कहा अपने आसपास की हर नकारात मकता को दूर करने के लिए खेला वश्चक है इस से शाररिक और मांसिक तनाव दूर होता है विकास भी होता है उन्होंने आयजन समीती को भी बधाई और शुब कामनाई दी ऐसे आयजन को कराएं और इतने बहतर धंग से संचाल किया और खेल के प्रती युवाओ को जाग रुक भी किया इस दोरान मंच पर आयजन समीती के साथ कॉलेज के कहीं पदा धिकारी वबड़ी संक्या में फुट बॉल प्रेमियों पस्ते थे मनुरण्यन पाठक के साथ रंगीत की रिपॉर्ट 2016 से चलते आ रहा है और सहर के एक सिच्चाविद और खेल के प्रती बड़े ही मंदार सोच रखने वाले ब्यक्ति संसुपदेव बिद्याले के डाइरेक्टर और प्रचाड मुन्ना भार्दवाद जी की सोच है उनकी सोच की उपज है खेल और खिलारियों के प्रती अधाद के कितने टिम भाग लेती है इसमें गत वर्ष तो बालिका बर्ग का भी हुआ था मैं इसमार कोविड-19 के कारण ट्र WordPress कैम और तैयारी कम हो सकी इसलिए इस पर जूनियर और सिनियर बर्ग के बीच यह फाइनल मुकाबला खेला गया जुनियर बर्ग में टावन कलब च्परा और संद्शुक्देव कलब चपड़ा बीच के लागया जिसमें गाउन कलब चपड़ा पांच के मुकाबले चार गोल से जीती प्राइब रेकर में और अभी सिनियर बर्ग में मरहुरा फुटबॉल कलब और संद्शुक्देव फुटबॉल कलब से यह खुबी देखिए क्य सबसे पहले मैं जो दार्स्रीक लोग के उनको मैं स्वागत करता हूँ जो इतने नमन और ज्यादा समय दे करके हमारे तीम के मैच देखे हैं हमारा टीम टाउन कलब राजस्तर ये तीम में कुछ अहम कमिकानी बाता है उसी टीम से हम लोग आते हैं हमेशा हम लोग इस ग्रा चंद्रीका परवद्श को मैं अच्छा करेंगे जब तक स्वास्त में रहेंगे तक पढ़ाई नहीं हो पाएगी अच्छा नहीं कर पाएगे तो मेरा मानना है कि एडुकेशन के साथ अगर फिज्टल एडुकेशन तो अच्छा कर पाएगे हम कल के लिए बच्चों को त्य जो इस्ति बनी है अभी समाज की बच्चे बटकते जा रहे हैं इनका हेल्थ खत्म होते जा रहे हैं तो हमारी कोशिश है कि इनको जब तक हम फिल्ड में नहीं लाएंगे तब तक इनका हेल्थ नहीं ठीक होने वाला है और जब तक हेल्ट ठीक नहीं होगा तो यह समाज के प्रति जागरूप नहीं होंगे अपने में वर्बाद हो जाएंगे तो हम इनको रोकना चाहते हैं रोकने के लिए हमने कलब बनाई कि इनको हम सिक्षित करें इनको फिजिकली भीट करें यह समाज की कामा है मैसेज यही है कि खेल पुद नकिबल सारणिक और मानसिक विकास का एक जरिया है बल्कि आज कल प्रोफेशन के रूप में लिए है और सबसे महत्कुन बात है कि इससे टीम भावना जागरित होती है और लोग कही न कहीं नाकरात्मक जो चीजें चल रही है उसे निकल करके साक पुद निर्मान का भरोजा लालस्टी टीम टीम टी बार्स हर निर्मान के लिए उप्योग लालस्टी टीम टी बार्स रिष्टा मजबूती का